काफी सारे लोगों के बार बार सवाल आ रहे हैं कि सर काम कर रहे हैं कॉंसेंट्रेट नहीं कर पा रहे हैं काम क्यूं हम अच्छी तरीके से कर नहीं पा रहे हैं कर तो रहे रिजल्ट अच्छी तरीके से क्यूं नहीं आ रहा हम लोग कर रहे हैं कोशिश बहुत कर रहे लेकिन आज इस टॉपिक पर जबरतस ट्रेनिंग वीडियो आप सब के लिए लाया हूं इसको लास्ट तक देखिए गा आज़ ना मैं आपके ब्रेइन को निचोड़ने वाला हूँ आज आपके ब्रेइन का जो tips बोलिए ये सारे linguist X sack आज ब्रेइन का हम ब्रेंगर ग्राउंड इसलगे बारे में आज जानेंगे ब्रेन का कुछ बेक्राउंड नुएस है ये जो सर है ना इंसान का दिमाग है ना ये दिन में 50,000 to 80,000 thoughts पचास हजार से लेकर 80,000 तक चिंटाये सोच अपने ब्रेन में हमेशा खेलती रहती है खेलती रहती है दिन तो है 24 गंटा उसमें से 8-10 गंटा आप सोने में बिता देते बाकी का जो टाइम बचाया ना 17-18 गंटा उस 18-17 गंटा में आप 50,000 से 80,000 सोच अपने दिमाग में आप पाल लेते हो हमेशा ने ने thoughts आते हैं आपके ब्रेन में 50 से 80,000 thoughts में से आपका सिर्फ एक thoughts या फिर दो thoughts ही आपका काम में आने वाला है उस पर ही आप काम करने वाले ह तो ज्यादातर लोग जो concentrate कर नहीं पा रहे हैं उन लोग को ये खेल समझ में नहीं आ रहा है इसलिए concentrate नहीं कर पा रहे हैं मैं भी पहले ऐसे था मैं भी पहले ऐसे था लेकिन मैंने अपने अंदर ये चीज़ मैंने डेवलप कर ली है आज मैं उसको आपको बताने जा रहा अब तभी आपके brain में आप परतो रहो इस तरफ लेकिन brain में कुछ और सोचा रहा आता है कि ने हाँ आता है सब का आता है आपका क्यों नहीं मेरा भी आता है मतलब क्या है आपका brain एक जगा पर focused नहीं है वो concentrate नहीं कर पा रहा है एक एक घंटे में 7 800 thoughts 1000 thoughts 2000 3000 thoughts आप घंटे में पाल लेते अपने brain में तो जब आप इतना जादा सोचते है तो आपका focus नहीं रहता है किसी एक चीज़ पर focus नहीं रहेगा तो result fruitful result नहीं आएगा fruitful result पाने के लिए आपको focus रहना पर एगा अपने goal की तरफ आप अपने जो किया है dream कुछ भी आप गोल रख रहे है उस पर आ आपको क्या करना है ये जो thoughts ये जो thoughts आ रहे है आपको 50-80,000 thoughts आ रहे है इन thoughts पे आपका brain हमेशा कुछ ना कुछ ना कुछ ना कुछ टाइम हो जा रहा है तो क्या हो क्या रहा है आपका main focus किया होना चाहिए आपका यहाँ पर focus होना चाहिए आपका goal रखा हुआ है एक या दो गोल अपने रखा है, सेट किया है, उसमें नहीं जा रहा है, आपका अलग, ज्यादा तर 99.9% थोर्स यहीं फिजूल की होती है, आप कभी ना, ध्यान से आप कोई भी अगर आप सोचते हैं, कुछ भी, आप ध्यान से आप बैठ के देखिएगा, वो जो थोर्स जो आप सोच अपने फिजूल का थोर्स है, इसी भी कारण से हो सकती है, या तो आप स्ट्रेस जाद आ लें, या तो आप ज्यादा चिंता कर रहे हैं, किसी एक चीज़ को लेकर ऐसा कर रहे हैं, तो ये भी आ रहा है, वो भी आ रहा है, वो वेर टीबी में कुछ नियूस देखरें, उसक पकाई तो इसाब ना एकदम खिचरी की तरह पक रहा है इंसान के दिमाग में जो खिचरी जो पक रहा है ना इसको आपको एक जगा पर लाना है खिचरी को नहीं आपको एकदम एकदम separately आपको concentrate करना है देखे इससे main problem क्या होता यह पहले समझे आप हमेशा इससे restlessness फिल करोगे नमबर टू है आपका unfocus कुछ भी आप focus देकर आपकर नहीं पाएंगे ठीक है कुछ भी आप जो सोच रहे उस पर करने के लिए जाता हो कोई दूसरा आ जाता है बीच में कोई और दूसरा काम आ जाता यह आ जाता है आप जो गोल पकरे हुए ना वो नहीं होता है फिर यह होने से आपका तीन नमबर आता है टायाडनेस टार नमबर आता है यहाँ से अनसक्सेस रेस्ट्लेसनेस आ जाता है ज्यादा इतना ज्यादा थौट आप सोच रहे हैं दिमाग रैस्ट नहीं कर पा रहा है कुछ लोग बोलते है कि यह जितना आप सोचेंगे उतना बरहा होगाती हगा जी हाह जितनाग्रोष न को पाला भरा होगा जीना आप इतना जादा तो आपका कुछ भी नहीं होगा पॉछ सोच पर 1 टॉपिक पर जढ़क अगर सोच ए त भी लाव है समझ में तो आपको क्या रहा है restlessness फील हो रहा है आपको हमेशा unfocused आप रहे हैं इन आप चीज के कारण टायर्डनेस फील कर रहे हैं उसके बाद आपका इन सब के कारण आपका रहा है unsuccess असफलता तो यह जो मेइन पॉइंट है अभी हम बात करेंगे इसको कैसे हाउ टू कंट्रोल हाउ टू कंट्रोल यह थॉट्स इस पर आज हम focus करेंगे इस वीडियो में थॉट्स को कंट्रोल करने से क्या होगा अप अपने जो काम कर रहे हैं उस पर आप focus हो पाएंगे आप ज्यादा आपका जो weil power हो वह बहुत strong होगा आप ज्यादा active feel करेंगे ज्यादा positive feel करेंगे ज्यादा alert आप फिल करेंगे क्यों सकस्स की तरफ आप जा पाएंगे जो काम पाकर रहे हैं जो गोल पाकर रहे उस पर अप एक तुम focus आप ज़्यादा आप स्टोर करके पाएंगे, आपका रॉम, आपका रैम जो बोलते हैं ना, मोबाइल में जो रैम होता है ना, मिम्री कार्ड, वो आपका एकदम स्ट्रॉंग होता जाएगा, आप अंदर से खुश महसूस करेंगे, ठीक है, सेल्फ कंफिडेंस आपका बहुत जवरदस्त होगा, अगर आप thoughts को control कर लेते हैं तो, thoughts को control करने के लिए क्या करना परेगा, सबसे पहले, मैं सिर्फ चार चीज़ बताऊंगा, इससे ज़्यादा नहीं बहुत ज़्यादा है, लेकिन मैं सिर्फ चार चीज़ों पर focus कर रहा हूं, ताकि आप अपने thoughts को control कर सक कुछ भी रख रहे हैं आप पहले आपने गोल को लिख लीजिए आप पहले आपने गोल को लिख लीजिए चोटा सा गोल बनाईए एक दिन का एक घंटे का गोल बनाईए अगर आप थोर्स को कंट्रोल करना चाहते हैं तो आप जट से डायरी लीजिए पहले लीजिए उस पर शोट टास्क बनाई है आप जो भी कर रहे हैं उसको छोटे-छोटे टोकरों में बाड़ दीजिए चोटे-छोटे पीस करके बार दिए आपका बहुत बढ़ा काम है उसका मैंड में रखने के लिए कुछ पर रहे हैं तो आपको करना क्या है इतना बड़ा जो आपका जो लेस जब आप काम करेंगे इसको जब आप छोड़े-छोड़े कुछ भी अगर आप फुल्फिल करते अपने काम को एचीव करते तो उस पर आप एक reward दीजिए आपको इसको आपके brain को बहुत अच्छा लेगा इसे क्या होगा और भी task पुरा करना ये चाहेगा brain और भी task पुरा कर ये मैं कर सकता हूं जो चीज़े self-talk करिया आप अपने आपको अपना जो गोल को आपना दीवार पर लगा दीजे इधर उदर उदर चारों तरफ लगा दीए आपका brain पचास हजार थौर्ट आपके brain में हमेशा खेल रहा है वो जब आपके गोल को देखेगा तब आपका brain आप आपने कहीं पर लिखा हुआ है आप देख रहे हो बार बार उसको तो सोचने के लिए मजबूर हो जागा नहीं मुझे ये पूरा करना है brain को आप एग दम systematically आप brain को आपने गोल की तरफ फोकस्ट करने के लिए आप प्लानिंग करो ये सब करके नमबर चार पर आता focus on your breathing जी हाँ अपने सास पर focus करो जब भी दिन में आप लिख लो कहीं पर लिख लो फोन के जो आपका डिस्प्ले है उसमें लिख लो focus on your breathing मतलब क्या है जब आप काम कर रहे हो कुछ भी कर रहे हो जब आप mobile देखो के ना तो आप उपर लिखा हुआने यह focus on your breathing अपने सास पर एक पर focus करो कैसे क्या करना है जब भी आप तो वह दिखे आप जट से लंबा सास लीजिए आप अभी लीजिए बहुत अच्छा लगएगा जब आप focus करते हैं अपने breathing पर मतलब क्या है आपको तब क्या करना है अपकी जो सास है जो हवा जो है अंदर कहा तक जा रहे है उस पर आपको focus करना है ब्रेन को वहाँ पर ले जाना है, आपको ये करना है कि सास किस तरब जा रहा है, पेट के अंदर जा रहा है, फिर वहाँ से कैसर निकल रहा है, इस पर फोकस करना है, मतलब लिव इन प्रेजंट यही बोल रहा हूं, मतलब जब आप प्रेजंट में लिव करते हैं, तब आप और ज़्यादा रहते हैं, ये सब करने का क्या मतलब में पता है, आप 50,000, 60,000, 70,000, 80,000, जो थौर्स अपके बिरिन में चल रहा है, उसको सिर्फ स्लो करना है जितना आप स्लो करेंगे उतना आपका कंसेंट्रेशन पावर बरता जाएगा जितना आप स्लो करेंगे उतना फोकस होंगे अपने गोल में ठीक है इसलिए बस आपको सिर्फ स्लो करने के लिए इस सब करना जरूरी है एक लास्ट में नॉट लीस्ट मेडिटेशन एंड एक्सराइज यह बहुत इंपोर्टेंट है बहुत सारे लोग करते नहीं है इसलिए मैंने यह लास्ट पर रखा है यह तीनों कर लो इससे भी बहुत साइदा होगा इससे नहीं हो रहा है मतलब आपका और भी ज़्यदा करके रखते हैं घळब बूलते हो ओम्कार अपकर आप जब करते हो ना अपका जो फोकस्त होता है अपका यहां पर एकलुम फोकस रहता है एक बा șans तरीके से आप girls किसी आशन में आप अगर बेठते हो, बेठकर अगर आप ओमकार अगर करते हो, तो आप present पे रहते हो, आपके brain जो है ना, वो कुछ भी नहीं सोचता है, बस यही पर आपका जो सोच है आपका जो brain है यही पर रहता है आपका body पर रहता है आप अभी क्या कर रहे हो उस पर रहता है शान्त मन एकदम आपका होता है यह करेंगे तो आपका जबर्दस्ट result आने वाला है आपना student हो आप housewife हो आप क्या हो कुछ भी हो doesn't matter आप बस यह करिए आप focus कर पाएंगे लास्ट में ने यह सिर्फ रखा है meditation exercise करने में भी आप क्या करते जब कोई भी आदमी जब exercise करता है कोई भी lady exercise करता तो focus वही पर रहता है मेरा muscles कैसे बरेगा मेरा यह कैसे बरेगा यह इसाब कैसे बरेगा इन सब पर focus रहता मैं तो live in present हमेशा बोला हूँ तब आप उसका focus रहता है काम के अफ्रतिक एसा करते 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 आपका brain एगदम एक ही चीज़ पर focus होगे देखें जितने सारे successful लोग है thomas alvadison बोलिए steps jobs बोले जितने सारे लोग यह लोग क्यों focus कर पार कि एक चीज़ पर एक चीज़ पर concentrate कर पारे concentrate कर पारे इसलिए वह लोग आगे ब करने के लिए आपको यह बस करना ही परेगा वीडियो कैसा लगा कॉमेंट में जरूर बताएगा अच्छा लगा हो तो लाइक का बटन दबाना मद बुलिगा अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कर जिए ऐसा ही और भी आच्छा टॉपिक चाहि उसको भी अगर आप परता है तो परचेस कर सकते हैं कि सो मच पूर मचे नमस्कार एंड बाइबाई